प्रधान मंत्री मोदी छे तो 112 मी बार मनकी बात करे रहा छे तेमनी मनकी बात कारेकरमा तारीखों मां छे ते फेरफार करवाया माव्यूद छे और इससे बढ़िया क्या होगा जनता जनारदन का आशिरवाद आपकी प्रेणा मेरी उर्जा भी बढ़ती रहेगी साथियो बहुत से लोग कहते हैं कि प्रधान मंत्री के तोर पर मैंने ये अच्छा काम किया वो बड़ा काम किया मनकी बात के कितने ही स्रोता अपनी चिठिय में बहुत सारी प्रसंसा करते हैं कोई कहता है ये किया कोई कहता है वो किया ये अच्छा किया ये ज्यादा अच्छा किया ये बढ़िया किया लेकिन मैं जब भारत के सामान्य मानवी के प्रयास उनकी मेहनत उनकी इच्छासक्ति को देखता हूं तो खूद अपने आप हिन चुनोती हो भारत के लोगों का सामुहिक बल सामुहिक शक्ति हर चुनोती का हल निकाल देता है अभी हमने दो तीन दिन पहले देखा कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइकलोन आया तेज चलने वाली हवाएं तेज बारीश साइकलोन विपर जोई ने कच्छ कच के लोगों ने जिस हिम्मत और तैयारी के साथ इतने खतरनाक साइकलोन का मुकाबला किया वो भी उतना ही अभूतुर्व है दो दिन बाद ही कच के लोग अपना नया वर्ष यानि असाड़ी बीच भी मनाने जा रहे हैं ये भी संयोग है कि असाड़ी बीच कच में वर् रहा हूं वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है और इसके लिए कच के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूं दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बाद जिस कच के बारे में कहा जाता था वो कभी होते जीलों में से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कचके लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे साथियों प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है वो आज एक उधान बन रही है प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है इसलिए ही आदेश कैज्द रेग जैसे अभियानों के जरिये सामोहिक प्रयास कर रहा है पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्ट अप्स की चर्चा की थी इस बार भी मुझे चिठ्ठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक मुंद बचाने के लिए जी जान से लगे है ऐसे ही एक साथी है यूपी के बांदा जिरे के तुलसराम यादव जी तुलसराम यादव जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान है आप भी जानते हैं कि बांदा और बंदेल खंड छेत्र में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसराम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में 40 से जादा तालाब बनवाए हैं तुलसराम जी ने अपनी मुहीम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिल करके एक बिलुप्त नदी को पुनर्जी भी किया है यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी समय के साथ वो लुप्त हो गई लेकिन स्थानिय स्मृतियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा आखिर कर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी लोगों के सामुहिक प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है नदी के उद्गम स्थलकों अमरुद सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है साथियों ये नदी, नहर, सरोवर ये केवल जलसरोत ही नहीं होते हैं बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाय भी जुड़ी होती हैं ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने को मिला ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दौरां कैनाल में पानी शुड़ा गया था इस दौरां जो तस्वीरें आई वो भाकई भावुक करने वाली थे गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो साथियो जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज चत्रपती सिवाजी महाराज को भी याद करूँगा चत्रपती सिवाजी महाराज की वीरता के साथ ही उनकी गवननेंस और उनके प्रबंध का उसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नवसेना को लेकर चत्रपति सिवाजी महाराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर बढ़ाते हैं उनके बनाए जल्दूर्ग इतनी सताबियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की सुरुवात में ही चत्रपति सिवाजी महाराज के राजजा विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं इस अउसर को एक बड़े पर्व की रुप में मनाया जा रहा है इस दोरान महाराज के राएगर केले में इस से जुड़े भव्य कारखमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राएगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सोवागे मिला था यह हम सब का कर्तव है कि उस आउसर पर हम चत्रपति सिवाजी महाराज के प्रमंद कौशल को जाने उनसे सीखें इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और वविश के लिए कर्तवियों की प्रेणा भी मिलेगी मेरे प्यारे देश वाचियों आपने रामायन के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुना होगा जो राम सेतु बनाने में मदद करने के लिए आगे आई थी कहने का मतलब ये कि जब नियत साफ हो प्रेयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है ये चुनावती है टीबी की जिसे छए रोग भी कहा जाता है भारत ने संकल्प किया है दोहजार पचीस तक टीबी मुक्त भारत बनाने का लक्ष बहुत बड़ा जरूर है एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे लेकिन ये आज का समय है जब टीबी के मरीज को परिवार का सदसे बना कर उनकी मदद की जा रही है इस अक्षय रोग को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है देश में बहुत बड़ी संख्या में भिन्द सामाजिक समस्ताई निक्षय मित्र बनी है गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मरीजों को गोद लिया है कितने ही बच्चे हैं जो टीबी मरीजों की मदद के लिए आगया आए हैं ये जन भागीदारी ही इस अभियान की सबसे बड़ी तरह है इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से ज़्यादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है और ये पुण्य का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षे मित्रों ने मज़े खुशी है कि देश के कई सरपंचों ने गराम प्रधानों ने भी बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने गाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे नईनितार के एक गाउं के निक्षे मित्रों स्रिमान दिकरसी मेवाडी जी ने टीबी के छे मरीजों को गोड लिया है ऐसे ही कि नोर की एक ग्राम पंचाइट के प्रधान निक्षे मित्रों स्रिमान ग्यानसी जी भी अपने ब्लॉक में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उप्रब्द कराने में जुटे हैं भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवास साधी भी पीछे नहीं है हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सींका कमाल देखिए की बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है लेकिन MP के कटनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डाइमंड हार्बर के 11 साल के बश्वर मुखर जी दोनों ही कुछ अलगी बच्चे हैं इन दोनों बच्चों ने अपने गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभ्यान में लगा दिये हैं ये सभी उधारन भावक्ता से भरे होने के साथ ही बहुत प्रेरग भी हैं कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता हूँ मेरे प्यारे देश वाशियों हम भारत वाशियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावाकी अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती हैं मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तिन दसक में जैव विविद्रता का केंद्र बन जाते हैं अब इसका प्रसार बहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है हमारे हाँ केरला के एक टीचर सिमार राफी रामनाज जी ने इस तकनीक से एक इलाके की तस्वीरी में बदल दी दरसल रामनाज जी अपने स्टूनेंट्स को प्रकृती और परियावरन के बारे में घहराई से समझाना चाहते थे इसके लिए उन्होंने एक हर्बल गार्डन ही बना दा रहा है उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है उनकी इस काम्याबी ने उन्हें और भी प्रेना दी इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फोरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम अब इतना खुबसुरब नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है विद्यावनम रामनाजी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाए गए उनके स्टूडन्स भी इनके रख रखाव में उनका हाथ बटाते हैं इस खुबसुरब जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे आमनागरिक काफी भीडू मरती हैं मियावा की जंगलों को किसी भी जगह यहां तक की शहरों में भी आसानी से उगाया जा सकता है कुछ समय पहले ही मैंने गुजरात में केवडिया एकता नगर में मियावा की फोरेश का उद्धाटन किया था कच में भी 2001 के भूकम्त में मारे गए लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है कच्च जैसी जगह पर इसका सफन होना ये बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राक्रूतिक परिवेश में भी ये तकनिक कितनी प्रभावी है इसी तरह अमबाजी और पावागड में भी मियावा की मैथर से पवदे लगाये गए हैं मुझे पता चला है कि लखनों के अलीगंज में भी एक मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है पिछले चार साल में मुंबई और उसके हासपास के इलाकों में ऐसे साड़ से ज़्यादा जंगलों पर काम किया गया है अब तो ये टेकनिक पूरी दुनिया में पसंद की जा रही है सिंगापूर, पैरिस, आस्ट्रेलिया, मलेसिया जैसे कितने ही देशों में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है मैं देशवास्यों से, खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आगर करूँगा कि वे मियावा की पद्दल्टी के बारे में जरूर जानने का प्रयास करे इसके जरिये आप अपनी धर्ती और प्रक्टिती को हरा, भरा और स्वच बनाने में अमुले योगदान दे सकते हैं मेरे पैरे देश वास्यों, आजकल हमारे देश में जम्मु कश्मीर की खूप चर्चा होती है कभी बढ़ते परियटन के कारण, तो कभी G20 के शांदार आयोजनों के कारण कुछ समय पहले मैंने मन की बात में आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादुरू देश के भार भी पसंद किये जा रहे हैं अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है बारा मुला में खेती बाड़ी तो काफी समय से होती है लेकिन यहां दूद की कमी रहती थी बारा मुला के लोगों ने इस चुनवती को एक आउसर के रुप में लिया यहां बड़ी संझ्ख्या में लोगों ने डेरी का काम शुरू किया इस काम में सबसे आगे यहां की महिलाई आई जैसे कि एक बहन है इश्रत नभी इश्रत एक graduate है और इन्होंने मीर सि्स्टर्स डेरी फार्म शुरू किया है उनके डेरी फार्म से हर दिन करीब एक साती है वसीम अनायद वसीम के पास दो दर्जन से ज़्यादा पश्रू है और वो हर दिन दो सो लीटर से ज़्यादा दूद बेचते हैं एक और युवा आबिद हुसेन भी डेरी का काम कर रहे हैं इनका काम भी खूब आगे बढ़ रहा है ऐसे लोगों की मेहनत की वज़ से ही आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लीटर दूद उत्पादन हो रहा है हमारी वाओंने 11 रिकॉर्ड तोड़े हैं इन खेलों में पंजाब उनिवर्सिटी अमरित सर की गुरू नानक देव उनिवर्सिटी और करनाटका की जैन उनिवर्सिटी मेडल ट पर्नामेंट्स का एक बड़ा पहलू यह भी होता है कि इन से युवां खेलाडियों की कई इंस्पारिंग स्टोरिज भी सामने आती हैं खेलों इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स में रोविंग स्पर्धा में असम की कॉटन उनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहल पीर चोट के भावजूद शौट पूट में गोल्ड मेडल जीतने में काम्यार रही सावित रिबाई फूले पूरे उनिवर्सिटी के सुभम भंडारे को एंकल इंजरी के चलते पिछले साल बैंगलूरू में निराशा हाट लगी थी लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस के गोल्ड मेडलिस्ट बने हैं बर्दवान उनिवर्सिटी की सरस्विती कुंडू अपनी कबडी टीम की कैफ्टेन है वे कई मुश्किलों को पार कर यहां तक पहुंची है बहतरीन प्रदर्शन करने वाले बहुत सारे एक्लेट्स को टॉप स्किम से भी बहुत मदद मिल रह हमारे खिलाडी जीतना खिलेंगे उतना ही खिलेंगे मेरे प्यारे देशवासियों 21 जुन भी अब आही गई है इस बार भी विश्व के कोने कोने में लोग अंतर राष्टिय योग दिवस का उत्सुकता से इंतजार कर रहे हैं इस वर्ष योग दिवस की थीम है योगा फर वसुध है कुटम कम यानि एक विश्व एक परिवार के रूप में सब के कल्यान के लिए योग योग की उस भावना को व्यक्त करता है जो सब को जोडने वाली और साथ लेकर चलने वाली हैं हर बार की तरह इस बार भी देश के कोने कोने में योग से जुड़े कारकम योऔर के सयुक्त राष्ट मुख्षाले यूएन में होने वाले योग दिवस कारकम में शामिल होने का आउसर मिलेगा मैं देख रहा हूं कि सोशल मीडिया पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्साह दिख रहा है साथियों मेरा आप सभी से आगर है कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाए इसे अपनी दिन चरिया का हिस्सा बनाए अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं तो आने वाली 21 जून इस संकल्प के लिए बहुत बहतरीन मुका है योग में तो बैसे भी ज जादा ताम जाम की जरूती नहीं होती हैं देखिए जब आप योग से जुड़ेंगे तो आपके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मेरे प्यारे देश वासियों परसों यानि 20 जून को अइतिहासिक रथियात्रा का दिन है रथियात्रा की पूरी दुनिया में एक विशिष्ट पहचान है देश के अलग राज्यों में बहुत दुमधाम से भगवान जगन के रथियात्रा निकाली जाती हैं ओडिसा के पूरी में होने वाली रथियात्रा तो अपने आप में अद्भूत होती हैं जब मैं गुजरात में था तो मुझे आमदाबाद में होने वाली विशाल रथियात्रा में शामिल होने का आउसर मिलता था इन रथियात्राओं में जिस तरह देश भर के हर समाज हर वर्क के लोग उमरते हैं वो अपने आप में बहुत अनुकर्णी है यह आस्ता के साथ ही एक भारत स्रेष्ट भारत का भी प्रतिविम होती हैं इस पावन पुनित आउसर पर आप सभी को मेरी वर से बहुत बहुत शुप कामना हैं मेरी कामना है भगवान जगनात सभी देश वास्यों को अच्छे स्वास्त और सुक्ष सम्रुद्धि का आशिर्वात प्रधान करें साथियों भारतिय परंपरा और संस्कृति से जुड दूर उल्लेक करूंगा अब देश में राजभवनों की पहचान सामाजिक और विकास कारियों से होने लगी हैं आज हमारे राजभवन टीबी मुक्त भारत अभ्यान के प्राकृतिक खेती से जुड़े अभ्यान के भजवाहक बन रहे हैं बीते समय में गुजरात हो गोवा हो त्यलंगरा हो महाराष्ट हो सिक्किम हो इनके स्थापना दिवस को अलग-अलग राजभवनों ने जिस उत्सा के साथ सेलिबरेट किया वह अपने आप में एक मिशाल है यह बहतरीन पहल है जो एक भारत स्वेश्ट भारत की भावना को ससक्त बनाती है साथियों भारत लोगतंतर की जननी है मजरब डेमोक्रेसी है हम अपने लोगतंत्रिक आदर्शों को सर्वोपरी मानते हैं अपने संविधान को सर्वोपरी बानते हैं इसलिए हम 25 जुन को भी कभी भूला नहीं सकते यह वही दिन है जब हमारे देश पर एमर्जंसी थोपी गई थी